Hello friends, good morning. This is Sapna Shekhawat. Welcome to my YouTube channel Sparking Future S Shekhawat Bankers. Friends, आज का हमारा मोटिवेशनल कोर्स है, अगर मेहनत आदत बन जाए तो कामयाबी मुकद्दर बन जाती है। सो फ्रेंड्स, अपने हार्ड वर्क को अपनी हैबिट्स बनाइए, अपनी अपने जो लक्ष्य है वहाँ तक पहुँचने के लिए जो आपकी आ, आपकी जो स्टडी लेवल है उसके अंदर अपने एफर्ट्स डालिए और उसको डेवलप कीजिए अच्छे से। सो आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी। सो फ्रेंड्स, आज की हमारी फर्स्ट vocab है इनफिल्ट्रेट। इनफिल्ट्रेट का मतलब होता है, ये एक वर्ब होती है जिसका मतलब होता है घुसना या घुसपैठ करना। Means to filter into or through permeate, means that कि आ, किसी से छिप कर जाना या फिर किसी पदार्थ को फिल्टर करके बाहर निकालना। वैसे घुसपैठ का मतलब आपको पता ही होगा, जैसे आतंकवादी हमारे देश में घुसपैठ करते हैं, मतलब किसी को बिना बताए घुस जाना। synonyms क्या होगा? एक्सेस, इंसुएट, इम्प्रेग्नेट, प्रीवेड और permeate. So friends, next vocab है आज की रिटेलिएटरी। रिटेलिएटरी एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है मुंह तोड़, मीन्स मुंह तोड़ जवाब देना। Means return to return like for like, specially evil for evil, means that कि uh, जैसे का तैसा, मतलब कि जो जो इंसान जैसा करता है उसको वापस वैसा ही देना। स्पेशली एविल फॉर एविल, यह मीन्स बुराई के बदले बुराई, अच्छाई के बदले अच्छाई, बट ये स्पेशली बुराई के लिए हो, क्योंकि अपन मुंह तोड़ जवाब किसी को तभी देते जो हमारे साथ बुराई बुरा करते हैं। सो synonyms क्या होंगे? डिसिप्लिनरी, पेनल, पुनिशिंग, विंडिकेटिव और कास्टिगेटिंग। और antonyms क्या होंगे? बेनिफिशियल और rewarding. So friends, next vocab है इवोक। इवोक एक वर्ब है जिसका मतलब होता है आह्वान करना। To call, to call up, sorry friends ये अब नहीं है, अप है। Okay, to call up or produce memories feelings, means that कि आ, किस जैसे कॉल करना, निर्माण करना, मीन्स किसी चीज़ को रिकॉल करना, मतलब आह्वान करना, मतलब किसी की मेमोरी को या फिर किसी फीलिंग्स को आह्वान करना, या फिर आ, मतलब कि प्रकट होने वाला, मतलब अपीयरेंस जो कि हमारे सामने प्रकट हो, उस प्रकट होने का कारण होना। तो synonyms क्या होंगे? Arouse, conjure, elicit, invoke. Antonyms क्या होंगे? काम, डिक्रीज, इग्नोर, रिप्रेस और stop. So friends, next vocab है नेक्स्ट vocab है प्रिविलिंग। प्रिविलिंग एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है प्रमुख या फिर प्रभावशाली, अत्यधिक प्रभावशाली। Predominate, having superior power or influence means that कि जो जो चीज़ प्रचलन में है या फिर कोई ऐसी वस्तु जो बहुत अधिक प्रत्य सॉरी प्रभावशाली है। जैसे कि स्वामी विवेकानंद की जो थिंकिंग थी ना वो बहुत ज़्यादा प्रभावशाली थी, मतलब कि इफ़ेक्टिव थी, इन्फ्लुएंसिव थी। synonyms क्या होंगे? करंट, प्रीडोमिनेंट, यूनिवर्सल, यूजुअल और सेट। antonyms क्या होगा? लिमिटेड, अनकॉमन, अनफाइंड, मिनोर और इंडिविजुअल। सो फ्रेंड्स, आज की हमारी लास्ट vocab है हार्मोनाइज्ड। हार्मोनाइज्ड एक वर्ब है जिसका मतलब होता है मेल या फिर मिलाना। ओके, यानी कि कॉरेस्पॉन्ड या फिर मैच, मीन्स पत्रकार या फिर मैच यानी कि मिलाना। synonyms क्या होंगे? Adjective, corporate, coordinate, integrate. Antonyms क्या होंगे? कंसील, डिफर, डिसएग्री, रिफ्यूज और डिस्प्यूट। सो फ्रेंड्स, आज का vocab सेशन अगर आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। सो बाय बाय, मिलते हैं मॉर्निंग टी के साथ कल सुबह छः।